मैं sk saini या मैं ग्रुप में एक बार और आपका स्वागत है। और आज कक्षा बारह भूगोल के अंतर्गत हम लोग जनसंख्या वृद्धि एवं उसके प्रकार को समझने वाले हैं। आइए हम देखते हैं जनसंख्या वृद्धि होता क्या है। जनसंख्या वृद्धि आप व्यवहारिक तरीके से आप जानते हैं कि जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन से आशय किसी क्षेत्र में एक निश्चित समयावधि के अंतर्गत बसे हुए लोगों की संख्या में परिवर्तन को ही हम जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। हम कह सकते हैं जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन से आशय किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में निश्चित समयावधि के अंतर्गत निश्चित, निश्चित समयावधि के अंतर्गत देखिएगा बसे हुए लोगों की संख्या में परिवर्तन, बसे हुए लोगों की संख्या में परिवर्तन को ही हम जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। जनसंख्या वृद्धि या परिवर्तन से आशय किसी क्षेत्र में निश्चित समयावधि के अंतर्गत बसे हुए लोगों की संख्या में परिवर्तन। जैसे मान लीजिए आपके गांव में दो हज़ार अगर ग्यारह में जनगणना हुई, अगर आपके गांव में पंद्रह सौ लोग हैं, अगर दो हज़ार इक्कीस में जनगणना होती है तो अगर इस गांव में दो हज़ार लोग हो गए तो एक निश्चित समयावधि के अंतर्गत बसे हुए संख्या में जो परिवर्तन हो गया उसी को हम बोलते हैं जनसंख्या वृद्धि। समझ में आ गया होगा। जनसंख्या वृद्धि किसी क्षेत्र की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक कारण का सूचक के रूप में व्यक्त करता है। हम कह सकते हैं जनसंख्या वृद्धि किसी क्षेत्र की राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक एवं सांस्कृतिक, कह सकते हैं जनसंख्या वृद्धि किसी क्षेत्र की सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, हम कह सकते हैं सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक एवं सांस्कृतिक कारण का सूचक के रूप में व्यक्त करता है। कारण का सूचक के रूप में व्यक्त करता है। अब सोच लीजिए कि लोग गांवों से, आपने देखा होगा कि लोग गांवों से भाग करके शहरों में जाते हैं। क्यों जाते हैं शहरों में लोग? आपने देखा होगा कि गांव की अपेक्षा शहरों की जो जनसंख्या होती है वो अधिक होती है, लोग भाग करके जाते हैं। रीजन क्या है? वहाँ पे सामाजिक सुरक्षा भी है, वहाँ पे आर्थिक सुरक्षा भी है, राजनीतिक एवं सांस्कृतिक सुरक्षा भी। आप देखे होंगे घर के ही बगल में बहुत सारी घटनाएं, कोई आता है जाता है, क्या करता है क्या नहीं करता है, कौन करता है, यहाँ पे किसी से कोई मतलब नहीं है। यहाँ पे सब लोग बढ़ते हैं, सबको अच्छा लगता है, इसीलिए सबकी सोच पॉजिटिव होती है। गांव में, गांव का मैं विरोध नहीं कर रहा हूँ, गांव में अक्सर जो लोग नेगेटिव माइंड के होते हैं और आपके विकास से प्रसन्न नहीं होते हैं, वो सोचते हैं कि कैसे ये विकास कर रहा है, अपनी समस्या से वो परेशान नहीं है, आपकी संपन्नता से परेशान है। उनकी, उनकी जो दिक्कत है वो अपनी दिक्कत से परेशान नहीं है, आप क्यों सफल है उससे परेशानी है। तो हम कह सकते हैं कि क्यों शहरों की तरफ लोग भागते हैं, क्योंकि वहाँ पे सभी तरह का सुरक्षा उनको उपलब्ध होता है। इसका एक सूचक है कि गांव से लोग देवरिया के तरफ आ रहे हैं तो यहाँ की स्थिति कुछ अच्छी होगी, इसलिए गांव से लोग शहर के तरफ भागते हैं। लोग दिल्ली नोएडा की तरफ भाग रहे हैं, वहाँ पे सब कुछ अच्छा होगा, इसीलिए लोग गांव से वहाँ भाग रहे हैं। एक समय आएगा जब वहाँ से लोग गांव की तरफ आएंगे, तो जब अच्छा गांव होगा तो गांव की तरफ आएंगे। इस समय शहर अच्छा है तो शहर की तरफ जा रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे रोजगार, स्वास्थ्य, शिक्षा, सुरक्षा सभी तरह की सुविधाएं उपलब्ध होने के कारण वहाँ का एक विकास का सूचक माना जा रहा है, इसलिए वहाँ पे जनसंख्या वृद्धि अधिक है। जैसे बॉम्बे में आप चले जाइए, दिल्ली में चले जाइए, कोलकाता में चले जाइए, तो जनसंख्या क्या है, अधिक है। रीजन क्या है, वहाँ पे सभी तरह के सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, सांस्कृतिक सुरक्षा वहाँ पे प्रदान है, वहाँ के विकास का कहीं ना कहीं एक सूचक है। अब जनसंख्या वृद्धि को हम देखते हैं। जनसंख्या वृद्धि के प्रकार को हम तीन प्रकार से बांट देते हैं। पहला प्राकृतिक वृद्धि, जनसंख्या वृद्धि और क्रियात्मक वृद्धि। प्राकृतिक वृद्धि क्या है? किसी निश्चित क्षेत्र विशेष में दो समय दो समय अंतरालों, दो समय अंतराल का मतलब क्या होता है? जन्म एवं मृत्यु के अंतर से बढ़ने वाली जनसंख्या को हम प्राकृतिक वृद्धि कहते हैं। हम कह सकते हैं, इस प्राकृतिक वृद्धि की बात करते हैं, किसी क्षेत्र की बात करते हैं विशेष में, किसी क्षेत्र विशेष में। अरे भाई पूरा पृथ्वी तो है, साइबेरिया की हम बात करें तो उसकी बात नहीं कर सकते हैं ना। हम अल्पस राकी पर्वत की बात करें तो उसकी बात नहीं कर सकते हैं। वहाँ की जो जनसंख्या वृद्धि है, एक व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर में निवास करता है, तो वहाँ की बात नहीं। किसी क्षेत्र विशेष में दो समय में दो समय दो समय अंतरालों, दो समय अंतरालों में क्या हम देखें, जन्म एवं मृत्यु, जन्म एवं मृत्यु देखेंगे, जन्म एवं मृत्यु के अंतर से बढ़ने वाली, के अंतर से बढ़ने वाली जनसंख्या को हम प्राकृतिक वृद्धि कहते हैं, प्राकृतिक वृद्धि कहते हैं। यानी प्राकृतिक वृद्धि बराबर हम कह सकते हैं, प्राकृतिक वृद्धि बराबर जन्म माइनस मृत्यु बराबर प्राकृतिक वृद्धि। यानी जन्म और मृत्यु, मान लीजिए अगर एक हजार जन्म हुआ है और दो सौ लोग मरे हैं, आठ सौ। नेक्स्ट हम जांच करते हैं तो एक हजार लोग जन्म हुए हैं और दो सौ लोग मरे हैं, आठ सौ हो गया ये सोलह सौ। ये प्राकृतिक वृद्धि है। प्राकृतिक वृद्धि बहुत सारे स्थितियां हैं जो प्राकृतिक आपदाओं के भी द्वारा लोग, काफ़ी लोग मारे जाते हैं, मर जाते हैं। तो हम कह सकते हैं किसी क्षेत्र विशेष में दो समय अंतरालों जन्म एवं मृत्यु के अंतर से बढ़ने वाली जनसंख्या वृद्धि को हम प्राकृतिक वृद्धि कहते हैं। तो आपने देखा होगा प्राकृतिक जन्म एवं मृत्यु, कितने लोग जन्मे और कितने लोग मरे, बचे कितने लोग, फिर से नेक्स्ट कितने बचे, उसमें क्या ग्रोथ हो रहा है, वो हम कहते हैं प्राकृतिक वृद्धि। हम आते हैं धनात्मक, जिसको हम पॉजिटिव ग्रोथ कह सकते हैं, इसको नेचर, नेचुरल ग्रोथ कहते हैं। और यहाँ पे हम देखिए धनात्मक वृद्धि, पॉजिटिव ग्रोथ क्या होता है। यहाँ पे हम देखते हैं कि जन्म दर एवं मृत्यु दर, इसको हम चलते हैं।
इसको समझते हैं। जो यहाँ पे जन्म दर है, जन्म दर मृत्यु दर से, ऐसे कह सकते हैं, एक मिनट, जन्म दर अधिक है मृत्यु दर से, मृत्यु दर से, उसको हम बोलते हैं धनात्मक वृद्धि। उसमें कुछ और जोड़ देते हैं, किसी देश की बात करते हैं, भारत देश की बात करते हैं, अगर मान लीजिए जैसे मान लीजिए इस देश के अंतर्गत जन्म दर और मृत्यु दर, यानी जन्म दर अधिक है और मृत्यु दर जो है वो कम है, उसके अनुपात में जब इस देश में जनसंख्या बढ़ती है उसको हम धनात्मक वृद्धि कहते हैं। और दूसरा और है कि किसी अन्य देश से भी, एवं कह सकते हैं अन्य देश से, जैसे मान लीजिए यहाँ पे नेपाल है, बांग्लादेश है, यहाँ से लोग अगर यहाँ पे आ करके अस्थाई रूप से निवास कर जाते हैं, मान लीजिए पाकिस्तान से लोग आकर के अस्थाई रूप से निवास कर जाते हैं, मान लीजिए यहाँ पे श्रीलंका से लोग आकर के अस्थाई रूप से निवास कर जाते हैं, तो अब दूसरे देश से मान लीजिए जन्म और मृत्यु दर मान लीजिए अंतर 500 है और 500 लोग आ गए, 1000 होगा जनसंख्या वृद्धि। हम कह सकते हैं कि जन्म दर इसमें अधिक होता है, मृत्यु दर कम होता है, यानी जन्म दर अधिक एवं मृत्यु दर कम। ऐसा भी कह सकते हैं मृत्यु दर से अधिक जन्म दर होता है एवं किसी अन्य देश से अस्थायी रूप से जो यहाँ पे निवास करते हैं उसको जब हम जोड़ देते हैं और जो जनसंख्या में वृद्धि होती है उसी को हम धनात्मक वृद्धि कहते हैं। देखिएगा, हम अन्य देश की बात करते हैं भी, अन्य देशों से अस्थायी रूप से जो प्रवासी आते हैं और मेरे देश में बस जाते हैं, जन्म दर अधिक और मृत्यु दर कम, जब टोटल योग करते हैं उस और जो वृद्धि होती है उसी को हम धनात्मक जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। ऋणात्मक क्या होता है, देखिए मैं मैप को मिटा दिया। ऋणात्मक वृद्धि क्या होता है, इसमें ध्यान दीजिएगा, इसमें क्या होता है, मृत्यु दर अधिक होता है, मृत्यु दर अधिक होता है जन्म दर से, ध्यान दीजिएगा, उसी को हम ऋणात्मक वृद्धि कहते हैं। यानी हम कह सकते हैं किसी निश्चित क्षेत्र में निश्चित समयावधि के अंतर्गत जो जनसंख्या में कमी आती है, यानी हम कह सकते हैं जनसंख्या में कमी कैसे आएगी, यानी मृत्यु दर अधिक है और जन्म दर कम है, तो उसी को हम ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। और इस मान लीजिए किसी देश की बात हम करते हैं, जैसे मान लीजिए कोई भी देश है, मान लीजिए कोई भी देश है, इस देश में मृत्यु दर अधिक है, जन्म दर कम है, उसके बावजूद हो सकता है कि यहाँ पे लोग मरने लगते हैं तो लोग उस देश को छोड़ करके दूसरे देश में चले गए, एवं यहाँ से दूसरे देश में जो प्रवास कर गए अस्थाई रूप से, एक तो मृत्यु दर भी अधिक होती है और जन्म दर भी, जन्म दर कम होता है, और उधर उस, उसके बाद भी यहाँ से लोग हट करके दूसरे देश में चले जाते हैं और तो वहाँ पे जनसंख्या में क्या हो जाती है, कमी हो जाती है। जम्मू एंड कश्मीर की भी बात हम कर सकते हैं कि वहाँ पे काफ़ी लोग पलायन कर गए, दूसरे जगह पे चले गए, वहाँ पे पॉपुलेशन कम हो गया, कुछ ही लोग रह गए, जो भी वहाँ के लोग जैसा भी स्थिति रहा हो। तो यहाँ पे देख सकते हैं मृत्यु दर अधिक है और जन्म दर कम है, और यहाँ के लोग दूसरे देश या दूसरे जगह पे चले गए हैं। तो निश्चित क्षेत्र समय अवधि के अंतर्गत जब इसकी गणना करते हैं तो उसमें जनसंख्या वृद्धि में कमी आ जाती है, यानी जो जनसंख्या उसमें कमी आ जाती है उसी को हम ऋणात्मक जनसंख्या वृद्धि कहते हैं। तो आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको जनसंख्या के घटक को लेकर के आएंगे।